Hello students, welcome to my YouTube channel. Students, start करेंगे आज से ऑडिट, बीआरएफ और अकाउंट्स के लिए। स्पेशली मैं आपको कुछ वीडियो 15 दिन के लिए 15 वीडियो देने वाला हूं, जिसमें काफ़ी सारे जो फिल इन the blank है, मैच the column है, मतलब कुछ भी अगर आपकी एग्जाम में आ सकता है, पॉसिबिलिटी है, वो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो काफ़ी सारे कॉलेजेस के अंदर इंटरनल में लास्ट ईयर या तो इस साल पूछे भी गए हैं और या तो एग्जाम के अंदर आ सकते हैं, ठीक है। और उसके साथ साथ ऐसे भी टॉपिक जो कहीं पे पूछे नहीं गए, लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक बार एक्सप्लेन कर दूंगा, और उसके साथ साथ कुछ ऐसा छोटा मोटा रिवीजन जो हम 15-15 मिनट्स के डेली 15 दिन के 15 लेक्चर में हम समझेंगे, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। यहाँ पर आपका जो पूरा जो सिलेबस है, अगर आपने मेरे कोर्सेज को ज्वाइन किया है तो उन स्टूडेंट्स के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो लोग एक बार ये सारे सीरीज देख लें तो जो भी आपके छोटे-छोटे टॉपिक है जो मैंने आपको अंडरलाइन करवाए थे वो एक बार अच्छे से रिवाइज हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक है सेमेस्टर 6 का ऑडिट, और उसमें 15 मिनट का जो 15 दिन का हमारा जो आज से सेशन चालू हो रहा है उसके रिगार्डिंग। तो देखो, अगर आपको इस पीडीएफ को चाहिए तो आप telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। अदरवाइज आप मेरी LEVEL UP COACHING application है जिसके ऊपर पूरा ऑडिट का कोर्स भी अवेलेबल है, और आईओएस पे आप जो है उसको क्लास प्लस करके आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो, जिसका ORG code की ज़रूरत पड़ेगी तो आप ये लगा सकते हो। और या तो हमारी वेबसाइट भी है, आप लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी, वेबसाइट से भी आप देख सकते हो। तो स्टूडेंट्स, हमारा आगे चल के जो कोई स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो गुजराती मीडियम में है या इंग्लिश मीडियम में है, जो आगे चल के एमकॉम पढ़ने वाले, तो हमारे पास एमकॉम बीकॉम के गुजराती और इंग्लिश सभी के कोर्सेज हैं, और आगे चल के हम असिस्टेंट प्रोफेसर जीसेट के लिए भी कोर्सेज स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि क्या है आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंस जो पूछा जा सकता है। तो देखो, आज का जो हमारा सेशन है वो है ऑडिट का। तो स्पेशली आपको मैच पूछे जा सकते हैं कि ये एक कॉलेज के अंदर इंटरनल में भी पूछा था, ठीक है। अब देखो, ये मैच याद रखने का जो तरीका है वो भी मैं आपको बता दूंगा कि कौन सी सेक्शन को किस तरीके से याद रखना है, ठीक है। तो देखो, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इसको याद रखना है। तो सबसे पहले इस मैच का आंसर निकालने से पहले मैं आपको यहाँ पर एक सजेशन दूंगा कि 139 से लेके 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147 और 148 तक लिख सकते हो, तो लिख लो और एक लिस्ट बना दो। देखो, सबसे पहले क्या होता है कि ऑडिटर को अपॉइंट किया जाता है, ठीक है। आप सोचो, एक कंपनी है, कंपनी में ऑडिटर को क्या किया जाता है, अपॉइंटमेंट किया जाता है।
ओके, मतलब ऑडिटर को अपॉइंट किया, ठीक है। अब एक ऑडिटर आएगा तो समझो उस कंपनी में पहले से एक ऑडिटर था, उसको क्या करना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा ना। एक ऑडिटर आया तो दूसरा ऑडिटर क्या हो जाएगा, रिटायर करेगा उस। ओके, तो देखो अपॉइंटमेंट हो गया। अब देखो एक आदमी का अगर अपॉइंटमेंट हो गया तो दूसरे आदमी को, मतलब दूसरा ऑडिटर अगर है कंपनी में तो उसको क्या करना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा। तो उसके लिए हो जाएगा उसको रिटायरमेंट करना, रिटायरमेंट ऑफ ऑडिटर, ऐसा समझो। ओके, तो देखो एक आया ऑडिटर, दूसरा गया। अब जो ऑडिटर आता है उसका क्वालिफिकेशन नहीं देखेंगे, पूछेंगे ना कि भाई तुम कितना पढ़े लिखे हो, तो क्वालिफिकेशन ऑडिटर, ठीक है, आपका क्वालिफिकेशन एज एन ऑडिटर। अब क्वालिफिकेशन आ गया तो फिर उसके बाद हमें क्या देखना है कि भाई अभी क्वालिफिकेशन तो आपका सही है, अभी आप सीए हो तो आप सीए होने के कारण आप ऑडिटर बन सकते हो, चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, ऑडिटर बन सकते हो। तो अभी उसको क्या देना पड़ेगा, सैलरी, रेम्यूनरेशन। तो यहां पर आ जाएगा रेम्यूनरेशन, ठीक है, हो गया। अभी रेम्यूनरेशन देने के बाद इसका ड्यूटीज क्या है, उसका राइट क्या है, राइट्स या ड्यूटीज, ये सब जो है, ओके, ये सब उसको बताना पड़ेगा। ओके, और दूसरी बात उसको क्या करना है वो हमने बता दिया, फिर क्या नहीं करना है वो भी तो होता है। तो ऑडिटर नॉट रेंडर, मतलब समझो यहां पर आ जाएगा auditor not render certain services, ठीक है, ये भी यहां तक आ सकता है। मतलब क्या करना है क्या नहीं करना वो सब कुछ आप यहां पर बता सकते हो। खत्म, यहां तक क्लियर है, कंप्लीट। देख लो, ऑडिटर का अपॉइंटमेंट हुआ, दूसरे ऑडिटर को निकाला, रिटायरमेंट हो गया, क्वालिफिकेशन पूछ लिया, रेम्यूनरेशन देना है, राइट उसको क्या करना है क्या नहीं करना है, वो certain service not rendered. Okay, तो ये आपको देखो मैंने यहाँ पर ऐसा पूरा चार्ट भी दे रखा है कि अपॉइंटमेंट हुआ, रिमूवल हो गया, रेजिग्नेशन हो गया, ये सब हो गया। अगर ऑडिटर का क्वालिफिकेशन हो गया तो डिस्क्वालिफिकेशन भी इधर ही आ जाता है, ठीक है, ध्यान रखना क्वालिफिकेशन और डिस्क्वालिफिकेशन दोनों 141 में ही आता है। रेम्यूनरेशन जो है उसको दिया, पावर क्या है ऑडिटर्स का, ड्यूटीज क्या है, ये सब उधर ही आ जाता है। और ऑडिटर्स को क्या नहीं करना, not to render certain service, उसको कुछ सर्विस ऐसी है जो ऑडिटर कंपनी को प्रोवाइड नहीं कर सकता, ठीक है। फिर आपको पता है 145 बीच में से नहीं है।
और फिर उसके बाद है ऑडिटर क्या जनरल मीटिंग अटेंड कर सकता है, तो उसका यहाँ पर दे रखा है 146 में। और 147 में पनिशमेंट दे रखा है कि ऑडिटर ने अगर कोई गलत कार्य किया, देखो ये 145 अभी अपने को ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर जनरल मीटिंग, ठीक है, जनरल मीटिंग अटेंड करना है तो कर सकता है ऑडिटर। और 145 में पेनल्टी है, पेनल्टी कि ऑडिटर ने अगर कोई भी गलत काम किया तो उसके लिए पेनल्टी क्या लगेगी। 148 जो है वो central government to specify the audit items of the cost in respected of the certain companies, मतलब ये जो है ना वो कॉस्ट ऑडिट के रिस्पेक्ट में है। जो कॉस्ट ऑडिट जो होता है वो किसी कुछ कंपनी को ही एप्लीकेबल होता है, तो उसकी सेक्शन है 148 कॉस्ट ऑडिट की, कॉस्ट ऑडिट की सेक्शन 148, ठीक है। तो यहाँ से आपको बस इतना ध्यान रखना था। तो देखो सबसे पहली तो बात यहाँ पर है क्वालिफिकेशन। तो क्वालिफिकेशन के लिए क्या है, तो मैंने आपको बताया क्वालिफिकेशन के लिए 141 है, ये रहा। तो देखो ऑडिटर की क्वालिफिकेशन हो गई। रेम्यूनरेशन ऑफ the auditor हो गया, तो रेम्यूनरेशन मतलब क्या हो गया, उसको सैलरी देना है, तो रेम्यूनरेशन 142 में आ गया, ठीक है। तो 142 में रेम्यूनरेशन आ गया यहाँ तक। फिर retirement of the auditor, auditor को रिटायरमेंट करेंगे, ठीक है, उसको निकालेंगे तो कब निकालेंगे, 140 में निकालेंगे, 140 में। और ऑडिटर कौन सी सर्विस नहीं प्रोवाइड कर सकता उसकी लिस्ट है, तो वो यहाँ पर है सी में। देखो 145 तो है ही नहीं काम की, ओके। तो आपका 139 जो है, 139 जो है वो अपॉइंटमेंट का है, ठीक है, बाकी तो सब आ गया, डन। तो ये आप अभी कर सकते हो। और ये देखो मैंने आपको ये पीडीएफ है वो telegram चैनल पे शेयर कर देना है, तो वहाँ से ये पीडीएफ भी ले सकते हो। अभी आप इसको कंप्लीट करिए, जितना भी मैं करवा रहा हूँ, मेरे ध्यान में जितने भी टॉपिक आ रहे हैं छोटे छोटे टॉपिक, वो मैं आपको यहाँ पर डेली 15 मिनट का 15 लेक्चर 15 दिन, ओके। चलिए अब देखो कुछ ऐसे टॉपिक है जो मैंने आपको ऑलरेडी मेरे लेक्चर के अंदर समझाया भी थे, ठीक है, जिसमें फिल इन the blank है। अब आपको यहाँ पर बोला गया है कि the auditor of the government company is appointed by, तो इसके लिए मैंने आपको ऑलमोस्ट पढ़ा के रखा है, ठीक है, कि जो गवर्नमेंट कंपनी है उसका ऑडिटर जो है वो कौन अपॉइंट करता है। तो चलिए वो भी समझ ही लेते हैं, अभी आज पढ़ने निकले हैं तो पूरा ही समझ लेते हैं, ठीक है। तो चलिए देखो मैंने आपको देखो मेरे मटेरियल के अंदर पूरा बताया था, जैसे यहाँ पर हम ये भी पढ़ चुके, देखो यहाँ से एक सेकेंड, ये रहा, देखो ये वो सर्विस है जो ऑडिटर नहीं प्रोवाइड कर सकता, सेक्शन 144, ठीक है। तो ये भी मैंने आपको पढ़ाया था, तो अच्छे से इसको पढ़ लो।
फिर इधर बात करते हैं तो appointment of the auditor. Appointment of the auditor, उसमें हमने क्या पढ़ा था, गवर्नमेंट कंपनी का अपॉइंटमेंट कौन करता है, ऑडिटर का, तो वो हमने यहाँ पर पढ़ा था। ये रहा देखो, गवर्नमेंट कंपनी जो होती है उसमें अपॉइंटमेंट कौन करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट करती है, नहीं सी एन ए जी करती है। कौन करती है, सी एन ए जी, जिसको बोलते हैं comptroller audit general of India, comptroller audit general of India, C A G. और कितने दिन में होना चाहिए, 60 days from the date of the registration, जो फर्स्ट ऑडिटर है उसका। ठीक है, मैंने इधर आपको पूरा नाम भी लिख के दिया था मेरे नोट्स में। ठीक है, तो पहला पॉइंट तो आपका हो गया कि ऑडिटर जो है उसका अपॉइंटमेंट जो है वो कौन करता है, गवर्नमेंट कंपनी के केस में। तो गवर्नमेंट कंपनी के केस में comptroller audit and general of India, पूरा नाम लिखना, मैं आपको शॉर्ट में लिख के दे रहा हूँ, मैंने आपको बता दिया वहां पर। उसके बाद जो सेकेंड पॉइंट है, dividend has not been paid for. अच्छा, डिविडेंड जो है वो अगर सात साल तक पे नहीं होता, डिविडेंड अगर सात साल तक पे नहीं होता, सात साल तक, तो फिर उस डिविडेंड को कहाँ ट्रांसफर किया जाता है, ये आपको मैंने पढ़ाया था। अगर आप मेरे लेक्चर को ज्वाइन किया तो आपको मैंने ये पढ़ाया था, डिविजिबल प्रॉफिट वाले टॉपिक में जाओ। कहाँ पर जाओगे, डिविजिबल प्रॉफिट वाले टॉपिक में। चलिए वहां पर मैं जाके आपको बता देता हूँ। देखो आप जाओगे यहाँ पर, ये जो मैंने आपको पढ़ाया था उसमें डिविडेंड के रिगार्डिंग जो मैंने आपको पढ़ाया था उसमें चलते हैं, डिविडेंड के रिगार्डिंग, एक सेकेंड, हम्म, यहाँ पर आ जाते हैं। देखो डिविडेंड के रिगार्डिंग जो हमने यहाँ पर पढ़ा था कि अगर सात साल में डिविडेंड अगर आप पे नहीं कर सकते तो उस डिविडेंड को कहाँ ट्रांसफर करना पड़ेगा, ठीक है, तो वो हमने पढ़ा था कुछ यहाँ पर, ये रहा। देखो डिविडेंड को कहाँ ट्रांसफर करना पड़ेगा अगर सात साल तक पे नहीं किया तो देखो यहाँ पर लिखा है सेवन ईयर, मैंने लिखा टिक करवाया, सेवन ईयर तक अगर डिविडेंड पे नहीं कर सकते तो आप उसको इन्वेस्टर education प्रोटेक्शन फंड में ट्रांसफर करोगे। ठीक है, ये मैंने आपको बताया भी है कि इन्वेस्टर education प्रोटेक्शन फंड में ट्रांसफर करेंगे, तो उसको अभी आपको आंसरिंग करना है। ठीक है, तो चलिए तो यहाँ पर लिख देंगे, क्या लिखेंगे, इन्वेस्टर education प्रोटेक्शन फंड। ठीक है, इन्वेस्टर education प्रोटेक्शन फंड।
चलिए फिर इसके बाद है dividend can be revoke with the consent of the all share holder. देखो डिविडेंड है ना दो टाइप का था, मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। एक होता है इंटरिम डिविडेंड और एक होता है फाइनल डिविडेंड। अब इंटरिम डिविडेंड क्या होता है वो भी आपको पता होना चाहिए कि जो एनुअल फाइनेंशियल ईयर, जो फाइनेंशियल ईयर खत्म होता है उससे पहले ही उसी फाइनेंशियल ईयर का अगर डिविडेंड डिक्लेयर करके कंपनी पे कर देती थी तो उसको इंटरिम डिविडेंड बोलते थे। और अगर आफ्टर फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करने के बाद जो डिविडेंड दिया जाता है वो फाइनल डिविडेंड होता है। ओके, और यहाँ पर पेड कब कर देना, थर्टी डेज के अंदर अंदर पे हो जाना चाहिए, और ये भी थर्टी डेज के अंदर अंदर ही पे होना चाहिए, तो इसमें कोई डिफरेंस नहीं, ठीक है। जैसे अनाउंसमेंट हुआ उधर से ध्यान रखना, अनाउंसमेंट डेट से थर्टी डेज में, यहाँ पर from the date of annual general meeting, ये दोनों बहुत डिफरेंस है, ठीक है। थर्टी डेज में डिफरेंस नहीं है, थर्टी डेज कहाँ से है, तो इधर अनाउंसमेंट डेट से, यहाँ पर एनुअल जनरल मीटिंग एजीएम से, ठीक है, एजीएम से, ये भी फुल पूछ सकते हैं। और मैंने यहाँ पर ये जो पढ़ाया था आपको वो आया है कि डिविडेंड जो है वो इंटरिम डिविडेंड है ना, वो रिवॉक हो सकता है अगर शेयर होल्डर चाहे तो, ठीक है, शेयर होल्डर चाहते हैं तो रिवॉक हो सकता है, ये रिवॉक नहीं हो सकता। फाइनल डिविडेंड हम रिवॉक नहीं कर सकते, ठीक है, फाइनल डिविडेंड हम रिवोक नहीं कर सकते। तो यहाँ पर वही आएगा कि इंटरिम डिविडेंड जो है ना वो आप रिवोक करवा सकती हो, ओके, फाइनल डिविडेंड रिवोक नहीं हो सकता, ठीक है। लेकिन देखो ध्यान से पढ़ना, यहाँ पर कैन बी रिवोक और can not लिख देंगे ना यहाँ पर, तो फिर इंटरिम नहीं आएगा, फिर फाइनल आएगा, ओके, because final dividend हम रिवोक नहीं कर सकते, फिर अगर शेयर होल्डर भी चाहते हैं ना तो भी नहीं कर सकते, ओके। ध्यान रखना इस टॉपिक को, मैंने देखो यहाँ पर डिफरेंस भी दे रखा है, आप पढ़ लेना एक बार अच्छे से, ठीक है। चलिए उसके बाद अगर आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर बोला है the report prepared by the auditor after the examination, okay, अगर ऑडिटर ने रिपोर्ट प्रिपेयर किया है और पूरा अकाउंट्स एग्जामिन करने के बाद किया तो उसको क्या बोलेंगे, तो उसको बोलेंगे ऑडिट रिपोर्ट। और यहां पर तो बहुत सिंपल था, एक होता है audit certificate, okay, audit certificate, और ये भी एक बार पढ़ के जाना कि ऑडिट सर्टिफिकेट कब आता है। ऑडिट सर्टिफिकेट जो होता है ना वो फॉर the specific purpose होता है, तो वहां पर आप पढ़ते ही पता चल जाएगा कि अगर ऑडिटर ने कुछ स्पेसिफिक पर्पस के लिए कुछ दिया है साइन करके, ठीक है, तो उसको वो लोग सर्टिफिकेट के काउंट करते हैं ना। ऑडिट सर्टिफिकेट जो होता है और रिपोर्ट जो होता है वो अलग होता है, तो ये ध्यान रखना, एक बार पढ़ लेना, मैंने आपको डिटेल में भी बताया है उसको, ओके। और एक अपना आज का लास्ट टॉपिक है, यहाँ पर क्या बोला, the company has to give ब्लैंक दे रखा है as a interest on default in transferring the unpaid dividend. देखो ये भी मैंने आपको पढ़ाया, अगर आप मेरे सिर्फ नोट्स को ध्यान से पढ़ के भी जाते हो ना तो मुझे नहीं लगता कि एक भी ऐसा टॉपिक है जो शायद मैंने ना पढ़ाया हो। ठीक है, मैंने छोटी सी छोटी डिटेलिंग आपको पढ़ा के भेजा है। ओके, आप देखो मैंने यहाँ पर ही डिस्कस किया, ये जो अपना लास्ट टाइम पे हमने जो देखा था, ये कहाँ गया, देखो ऊपर ये रहा, यहाँ पर ही लिखा है, ये रहा बारह परसेंट। और देखो सब कुछ नोट्स पे भी मैंने समझाया था यहाँ पर कि अगर कोई अमाउंट अगर आप नहीं पे करते हो डिविडेंड का तो आपको बारह परसेंट एनुअली क्या देना पड़ेगा, उसके ऊपर इंटरेस्ट के साथ ट्रांसफर करना पड़ेगा। ठीक है, और डिविडेंड कितने दे में दे, देना है ये सब कुछ मैंने आपको समझाया भी है। तो ये सब कुछ एक बार रीड करो, उसको छोटे छोटे नोट्स में लिख दो, क्योंकि अगर आप एमसीक्यू के लिए अगर स्पेशली सिर्फ पंद्रह एमसीक्यू के लिए अगर कोई आप तीन सौ चार सौ एमसीक्यू थोड़ी पढ़ के जाओगे, आपने जो डिटेलिंग पढ़ा होगा वही आपके लिए बहुत हो गया। यहाँ से एमसीक्यू आएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स सिर्फ एमसीक्यू के लिए अलग से प्रिपेयर करेंगे, लॉन्ग क्वेश्चन के लिए अलग से प्रिपेयर करेंगे, तो फिर वो क्या है, बेवकूफ़ी है। बारह परसेंट यहाँ पर आ जाएगा। तो मैंने जो भी आपको पढ़ाया है उसी तरीके से मैं आपको बताते जा रहा हूँ कि ये जो मैंने पढ़ा दिया बस उसी चीज़ को आप एमसीक्यू में कहीं ना कहीं से आ जाएगा। ठीक है, चलिए तो स्टूडेंट्स कंप्लीट करिए। हमारे नेक्स्ट लेक्चर में हम आगे के इसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। मैंने आपको बोला ही है कि डेली आपको पंद्रह मिनट के लिए, पंद्रह दिन के लिए पंद्रह वीडियोस मिल जाएंगे, तो आप उस सभी टॉपिक को अच्छे से कंप्लीट करिए जो अलग-अलग सभी कॉलेजेस के इंटरनल से लेके लास्ट ईयर के यूनिवर्सिटी के एग्जाम तक पूछा गया था। ओके, चलिए तो गुड बाय स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।